नमस्कार दोस्तों, फैक्ट फाइल्स में आपका स्वागत है। पाकिस्तान में एक ऐसा अलाका है जहां दुनिया की किसी भी बंदुक का मॉडल मिल जाता है। बो भी बेहत सस्ते दामों में। यह अलाका एक ऐसी जगह है जहां अब तक पुलिस भी जाने से बस्ती रही है। दर्रा आदम खेल पेसावर से कोई 35 किलोमीटर दूर पहड़ों में बसा छोटा सा सहर। यहां की एक मंडी मसूर है लेकिन खाने पीने के सामान के लिए नहीं बंदुकों के लिए। मिल जाती है। भारति मुद्रा में इसकी कीमत हुई करीब 45,000 रुपे। इसी तरह एक के 47 गन या 13,000 पाकिस्तानी रुपिये यानी सवा 8,000 भारतिय रुपे में मिल जाती है। बेचने वाले इनके टेस्ट फायर करणके भी दिखाते हैं। ग्राग को पूरी तसल्ली के बाद ही वो कुछ बेचते हैं। इन हतियार बनाने वालों का धावा है कि इनके कारीगर इतने कुसल हैं कि उन्हें कोई भी हतियार दिखा दें वो उसकी हुबहु नकल कर देंगे हतियार बनाने के लिए ये लोग स्क्रेप यार्ड से मैटल उठाते हैं यह एकसर पुराने समुद्री जाजों का कबाड होता है जिसे इस काम के लिए इस्तमाल किया जाता है आसपास के इलाकों में रहने वालों को भी कोई परेशानी नहीं है क्योंकि इलाका पस्तून भहुल है और पस्तून परवारों में जमानों से हतियार रखने का चलन रहा है एक जमाना ऐसा भी था जब इस बजार में हर अवेद चीज मिल जाती थी फिर चाहे चोरी की गाड़ी हो या फिर फरजी डिगरी 1980 के दसक में यह बजार काफी फाला फूला अफगानिस्तान से सीमया पार कर मुजाहिद दिन यहां आ जाया करते थे और सोबियत संग के खिलाप जंग के लिए यहीं से हतियार खरीदा करते थे बाद में इस जगे पर पाकिस्तान तालिबान का कबजा रहा अब पिछले कुछ बक्त से हालात बदले हैं सरकार धीरे धीरे इस अलाके पर नियंतरन करने की कोशिस में लगी हुई है दुकांदार बताते हैं कि कभी यहां 7000 से भी ज्यादा दुकाने हुआ करती थी आज आदी भी नहीं बच्ची हैं सरकार की सकती की वज़े से मांग कम हुई है सहर के भार नाके लगा दिये गए हैं जगजग़ लोगों को रोप कर तलासी ली जाती है ऐसे में अब दर्रा आदम खेल से हत्यारों को बाहर ले जाना मुश्किल हो गया है अगर आपको भी हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सेर करना ना भूले हमारे इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इसके लिए वीडियो के नीचे दिये हुए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें